वेल्कम बेक टू दा मरीन वेल्स और दोस्तो आज की वीडियो में बहुती इंपॉर्टन अपडेट आप लोग के लिए लेकर आया है यह वीडियो बैसिकली डेडिकेड़ है जो लोग आये में सीडी 2020 के लिए प्रिपरेशन कर रहे है बहुती इंपॉर्टन अपडेट है द पहुच चेड़ आप लेकर दोस्तों जो पहला अपडेट है वो यह है कि आईये में अपना ऑफिशल सेंपर पेपर डिक्लेर कर दिया है और आप आये में की वेब साइट पर जाके उसको डाउनलोड कर सकते हैं आप मैं आपको बताऊंगा कि उसको डाउनलोड कैसे करते ल लग जीके आपको नहीं पाड़ना है अब जो एंगलिख के 40 questions पूछए जाएंगे जनरल एप्टिट्यूट के 40 questions पूछए जाएंगे फिजिक्स से 50 questions पूछए जाएंगे और last में बज़ता है अपना chemistry और chemistry से पूछ जाएंगे only and only 20 questions तो कुल मिलाके होगे 200 questions तो जी हाँ 200 questions इस बार के IMU CET में पूछे जाएंगे पिछली बार भी 200 questions ही पूछे गए थे लेकिन इस बार GK को निकाल दिया गया है और जो mass distribution है वो इस तरीके से है जो मैंने आपको बताया अब मैं आपको बताऊंगा कि official sample paper को कैसे आप download कर सकते हैं IMU की website पर जाकर हाँ तो दोस्तों आपको IMU की official website को visit करना है जो की है imu.edu.in तो आपके सामने बहुत ही easy सा एक interface खुल जाएगा उसके बाद में आपको थोड़ा सा नीचे आना है और academics activity section में आपको admission to UG and PG programs 2020-2021 batch पर click करना है आपको click करने के बाद में आपके सामने बहुत ही simple सा एक interface फिर से खुल जाएगा अब आपको थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं CET model papers for UG and MBA programs तो अपने को MBA, MST से कोई मतलब नहीं हम लोग इस पर click करेंगे UG except BBA यहाँ पर जब हम click करेंगे तो आपके सामने IMU का official sample paper खुल जाएगा जहाँ पर marks के distribution भी दिये हुए और sample questions दिये हुए तो हमारी जो book है IMU CET 2020 question and answer वो book बे मैं आपको recommend करूँगा कि आप वो book के question solve कर दो ताकि सबसे अच्छी rank आप लेकर आओगे IMU CET 2020 में और सबसे अच्छी rank आएगी तो जो आपकी इच्छा है मन पसंदीदा college आपको मिलेगा तो दोस्तों ये तो sample paper है ही ये भी कर दो और दोस्तों इंटरनेट पे कहीं से आपको मिल रहा है वो भी कर दो जो इंटरनेट का है वो तो मैं आपको recommend नहीं कर पाऊंगा उसके अंदर material कैसा है मुझे नहीं पता लेकिन जो हमारा जो question bank का find it question bank का जो एक series है वो भी आप कर लो ताकि आपको ये chance ही मत छोड़ो कि यार मतलब हर चीज़ को आप कर डालो और ये कब करना है NCRT के बाद आप पहले अगर इन questions को लेके बैठोगे तो दोस्तों कुछ नहीं होना आपका सिर्फ और सिर्फ time waste होगा आप एक अच्छी rank secure नहीं कर पाओगे तो मैं recommend करूँगा एक बार NCRT के basics कर लो उसके बाद में आराम से question मिलाओ sample paper मिलाओ, ये मिलाओ हमारा जो question bank है, find it question bank का वो मिलाओ और अच्छे से तयारी करते रो और दोस्ता आपको अगर इसको अपने PC में download करना है तो यहाँ पर एक download का option आ रहा है इसके उपर आप click करते इसको download कर पाएंगे अब जो दोस्तों दूसरा update है वो ये है कि IMU CET अपना fit से एक official webinar conduct करवाने जा रही है, webinar का मतलब online seminar, जितने भी आपके question है आप आज note down कर दो 1st of August को उनका live webinar है आप वहाँ पर जाके उनसे कितने भी questions पूछ सकते हो, जो भी आपके doubt से सब एक page पर लिखके बैटो और कल है 1st of August जितने भी आपके doubt है, सब कुछ उनसे पूछ डालो, अब मैं आपको बताऊंगा कि आपको इस webinar के लिए registration कैसे करना है, step by step हलो दोस्तों, ये है IMU की official website, इसमें आपको थोड़ा सा नीचे आना है, यहाँ पर आप देख पाऊंगे live webinar, IMU common entrance test 2020 procedures, मतलब आप इसमें participate कर सकते हैं, जितने भी आपके doubt है लिख कर रखो, आपके parents अगर interested है, उनको भी बोलो कि ये webinar देखे, उनको कोई questions पूछने तो वो भी सीधा पूछ सकते हैं, आपको सीधा इसके ओपर click करना है, click करने के बाद में easy सा interface खुलेगा, पहले यहाँ पर हम देख लेते, webinar कब होने वाला यह 1st of August 2020 यानि कि Saturday, दोपैर को तीन बजे शे शाम के पांच बजे तक यह होने वाला कंडग, तो दोस्तों इसके लिए भी आपको registration करना पड़ेगा, जो registration में आप email address पुट करेंगे, उस email address पर आपको link आएगा webinar से पहले, और उस link को open करने के बाद में आप webinar को join कर सकेंगे virtually, तो दोस्तों मैं आपको बता तो form कैसे fill up करना है, बहुती easy सा form है, कोई ज़्यादा details नहीं, एक बार आराम से देख लो अब दोस्तों जैसे आप submit के उपर click करेंगे तो आपके सामने एक बहुती easy सा response खुलेगा, जो कह रहा है, your response has been recorded मतलब आपका form submit हो चुका है, अब webinar से कुछ घंटे पहले आपको link आ जाएगी, अगर आपने email address सही डाला है तो email address बिल्कुल आप चेक कर देना, उसी पर आपको link आएगी, उस link को open करके आप webinar को join कर पाएंगे हालो दोस्तो, आज की वीडियो में हमने ये दोनों चीज़े जानी, बहुती important update थे, आप लोग पढ़ते रहिए, IMECET की तयारी करते रहिए, तयारी चलनी चाहिए, बस कुछ नहीं, आपकी बहुत अच्छी rank आएगी, कोई load मत लेना, और बस अपनी continuous तयारी करते रहो, करत धगते मरीन वेल्स